हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए एक unique paratha recipe लेके आई हूँ। ये रेसिपी बहुत इजी है और सबको बहुत पसंद आती है। इसके लिए मैंने एक कटोरी आटा लिया है। अगर आपको ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना है तो आप ज़्यादा आटा भी ले सकते हैं। उसके बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसको मिक्स करते जाएंगे। तो इसका dough हमें पतला बनाना है, जैसे चीले का बनाते हैं ना उसी टाइप का हमें इसका dough बनाना है। लेकिन पानी इसमें थोड़ा थोड़ा डालना है। अगर एकदम से आप ज़्यादा पानी डालेंगे तो इसमें लम्स पड़ जाएंगे और उनको हटाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो दोस्तों ये रेसिपी एकदम यूनिक है और इसका टेस्ट भी एकदम यूनिक है। तो एक बार इसको ज़रूर ट्राई करें, स्पेशली बच्चों को तो ये बहुत पसंद आती है। तो ये देखिए हमारा अच्छा सा liquid dough तैयार हो गया है। इसमें थोड़े से लम्स हो गए हैं, लेकिन उनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो इनके लम्स सारे हट जाएंगे। मिक्स होने के बाद इसको 10 मिनट के लिए साइड में रख देंगे। और ये हमने बटर लिया है, बटर को मेल्ट कर लिया है और इसमें हम कुछ इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। तो ये मैंने chilli flakes लिए हैं और इसके बाद हमने लिया है गार्लिक, उसको चॉप कर लिया है। आप चाहें तो इसका पेस्ट भी डाल सकते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसको साइड में रख देंगे। 10 मिनट के बाद हम अपने dough को देखेंगे। ये देखिए कितने अच्छा स्मूथ हो गया है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं इतनी होनी चाहिए, इससे ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए और ये बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। तो बस हमें इसमें एक मसाले मिक्स करना है। तो सबसे पहले हम इसमें नमक मिक्स करेंगे, लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर, और इसके बाद हम बहुत सारा धनिया मिक्स करेंगे। अगर बच्चे धनिया नहीं खाते तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और जो हमने बटर का जो मिक्सचर तैयार किया था वो हम इसमें मिक्स कर लेंगे। ये देखिए कितना अच्छे सा dough तैयार हो गया है और इसका टेस्ट भी एकदम अमेजिंग है। और बस हमारा dough तैयार है बनाने के लिए paratha. तो इसके लिए हमें नॉन स्टिक पैन लेना है और इसको गर्म होने देना है। नॉन स्टिक पैन में अगर कुछ ना लगाना चाहे तब भी नहीं लगा सकते हैं। अगर थोड़ा सा ऑयल या बटर लगाना चाहें तो वो आप लगा सकते हैं। तो मैंने थोड़ा सा बटर लगा दिया है। बस dough को 2 चम्मच डालेंगे और इसमें फैला देंगे। तो इसको हमें चीले की तरह फैलाना है और जितना पतला हो सके आप उतना पतला इसको फैला दें। और इसके बाद हमें इसको स्लो मीडियम फ्लेम पर रखे रहना देना है और जब तक ऊपर से अच्छे से ड्राई ना हो जाए तब तक हमें इसको पकने देना है। और इसके बाद हम इसको पलटा देंगे। तो ये देखिए ऊपर से अच्छे से ड्राई हो गया है ना, और ये देखिए हमने पलटा भी दिया है। और थोड़ा प्रेस करके अच्छे से इसको पका लें और मतलब इसमें थोड़े से ब्राउन जो डॉट पड़ते हैं ना वो पड़ जाएंगे।
और इसके बाद दोनों तरफ से थोड़ा सा ऑयल या घी डाल लगा के आप इसको अच्छे से सेक लें। तो बस अच्छे से थोड़ा सा इसको प्रेस करके अच्छे से सेकना पड़ता है। तो बस हमारा paratha बिल्कुल बनके तैयार हो जाएगा। इसमें ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता और ये सबको बहुत पसंद आता है। तो ये paratha है ना, आप किसी भी चटनी के साथ खा सकते हैं, शेजवान चटनी के साथ खा सकते हैं, सॉस के साथ खा सकते हैं। जैसे बच्चे खा रहे हैं तो सॉस के साथ, मेयोनीज़ के साथ, किसी के भी साथ खा सकते हैं। ये बहुत अच्छा लगता है, बहुत टेस्टी लगता है। तो देखिए हमारा paratha बिल्कुल बनके तैयार हो गया है। और अब ऐसे ही हमने दूसरा paratha भी तैयार कर लिया है। ये देखिए ऊपर से थोड़ा सा ड्राई हो जाएगा, इसके बाद हम इसको पलटा देंगे। तो ध्यान रहे पलटाने के लिए ऊपर से थोड़ा सा ड्राई हो जाए, मतलब अच्छे से ड्राई हो जाए, उसके बाद ही हमें पलटाना है। अगर आप पहले पलटाने की कोशिश करेंगे तो ये टूट भी सकते हैं। बस हमारी रेसिपी बिल्कुल तैयार हो गई है, तो एक बार इसको ज़रूर ट्राई करें। Thank you.